कि नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है और संघी बेवस्था में हम लोग आज उच्छितम न्यायाले पर चाचा करेंगे और उच्छितम न्यायाले के गठन उसकी आउसकता और न्यायाले को सभी बातों को हम लोग आज के इस लेक्चर में कवर करने का परियास करेंगे हाँ उच्छितम न्यायाले भारत का जो है सरवक्षी नियाले है और यहां पर अदिनस अदों सभी न्यायाले मीड़ better आने इधिकर्ड कर दों के नीड़े के बित जो है अपीव किया सकता है कीवल एक ऐसा समचना यासी में जासकता है और ही चाहिव कि आत्याद के लिए वह भाग पांच के अंतरकत अनुच्छेद 124 से 147 के बीच भाग पांच में पार्ट किल 124 से लेकर 147 के बीच में कुति चितन न्याले का प्राधान किया गया है जहां पर विवादों का रिड़े किया जाता है इस प्रिष्ट भूमि में इसको यह देखना आउस्ति है कि इस की अस्थापन कि तरीके के परिष्टितियों के इसे क्या आउस्तिया तो यहां पर इस बात को ध्यान कि भारत में संभातमक्स आसम्पडाली बाइब और संभातमक्स बडाली की महात्मौल्ड विशेशता होती चेंद्र राज्च और प्रांथों मेशक्तियों का भिभाजन किया जाता है तो सभी सरकारे और अंग अपने अपने छेत्र में रहकर कारिक कर सकें इसके लिए यह आवस्यख है कि कोई ऐसी संस्था हो जो इनके मध्यूत्पन बुलेवाने विबादों का डिक्टारा कर सके तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए सरवोची नयायले का यहां पर या भारत में एक सोदंतर नयायपाली का क्या स्थापना की गई है यह दग्म मौली का धीकारों के संरच्छन और उसे लागू करने के लिए व्यक्ति अनुच्छे 226 और अनुच्छे 32 के तहट क्रमसा उच्छी नयाले और उच्छी नयाले इन दोनों ही ज़गों पर जा सक है तिसरी बात है कि कोई भी व्यक्ति संस्था संगठन देश की जो व्यवस्था है उसे चुनोती ना दे सके या उसमें किसी भी व्यक्तार का हस्तक छेपना कर सेके इन बातों को भी ध्यान में रखने के लिए एक ऐसी संद्चना एक ऐसी संस्था की आओ सकता थी और उसी भारत सासन अधिनियम भारत सासन अधिनियम 1935 के अंतरगत इसे जो है 1937 इस भी में जो है न्यायाले की जो है पहली बारस था अपना भारत में किया गया था और अगर यहां पर आओ सकता कुछ देखा जाए तो संगहात्मक सासन व्यवस्था संगहात्मक सासन व्यवस्था और दूसरा जो है मौलिक अधिकार और तीसरा हर्षिन विधान ये तीन ऐसे पॉइंट है जिनको धिनान में रखते हुए भारत में न्यायाले की ब्यवस्था की गई और उसे इतना सप्चम बनाया गया कि वो सामाने रूप से प्रभावित हुए बगर इन सभी जो है ब्यवस्थाओं को बनाए रखने गया में के लिए कारेक कर सके तो इसी प्रिष्ट भूम में भारती संभीधान के भाग पांच में अट की एक सो चोबिस से लेकर 147 के बीच में संभोष्ची नयायले या भारत के उच्चितम नयाले का प्रावधान किया गया है और इसकी सबसे पहरी बार अस्थापुना जो में भारत सासनेद्रियम 1935 के अंतरगत 1937 इसबी में इसे अस्थापिक किया गया था तो आवसक्ता और प्रिष्ट भूम इन विंद्वों में अस्पष्ट किया जा सकता है दूसरी महत्त्रों बात है जो हम गठन के संदर्ग में देखेंगे आर्टिकल 124 के अंतरगत कहा गया है कि भारत में एक उच्चेतम नयाले ही होगा और यहाँ एक मुख्य नयाधिस सहीत अनय नयाधिसों से मिलकर बनेगा यहाँ पर यह प्रश्न उत्पन होता है कि अनय नयाधिसों की संख्या तो अनय नयाधिसों की संख्या वही होगी जिसे समय समय पर संसत के द्वारा निर्धारित किया जाएगा बर्तमान समय में फुल मुख्य नयाधिस सहीत अनय नयाधिसों की संख्या जो है 34 है और जब पहली बार भारत में 8 नयाधिस भुआ करते थे परतमार में 34 नयाधिस है तो कुल मिला करके एक मुखः नयाधिस और अन्य नयाधिसों से मिलकर करके सरवोच नयाले या भारत के उच्छ नयाले का घठन की सचाएगा मुख्य न्याधिस की न्यूक्ति भारत के राश्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा और अन्य न्याधिस तथा उच्छ न्याधिस की न्यूक्ति राश्ट्रपति भारत के मुख्य न्याधिस से प्रामर्स लेकर करेंगे और नयाध्यस मामले 1998 में यानि कि तीसरा नयध्यस oats मैटर था तो इस तरीकी कई case आये थी तो उसमें तीसरा को नयाध्यस प्रचलीट में और यहां पर मुख्य नियाधीस हो गए यह इनको प्रावお願いします देब है लेकिन इनका जो प्रावस्होंगअ वो जार ने ऎधीस के द्रान बने गए same promises पर्रावक होगा यह यह मैं उसे एक आजा पर कॉलेजिय यानि की 4 नयादिस्टो का जया समूंह। से कौलेजियम, समय में नयाधिसो की नियुक्ति की कोलेजियम सिस्टम जो है वो प्रचलित है। और मुख्य नियाधिस इन चारों नियाधिसों से बने हुए समून से प्रामर्स के आधार पर राष्ट्रपति को नियाधिसों की नियुक्ति के संदर्वी में प्रामर्स देंगे और मुख्य न्यायधीस का जो प्रामर्स होगा वो कम से कम दो न्यायधीसों के मत से सामें होना चाहिए या दो न्यायधीसों के मत से संगत होना चाहिए तो ये वेवस्था अन्य नयाधीसों की नियुक्ति के संदर्व में रही है जिसका की उल्लेकों प्रावधान आठिकल 124 के अंतरगत यहां पर किया लिया है अब ये आती है नियुक्ति के बाद कारेकाल की वेवस्था कि कारेकाल के बारे में बताया गया है कि भारत में उच्छितमनयाले कि मुखियों अन्य न्यायधीस अपने 65 बर्स की आयूं तक जो है पत्वाध पर भुर्ष यह तब इसके और वह राश्त्र पत्त को अपना पत्र भी दे सकते हैं और एक और बेवस्था है कि सावित कदाचारियों आपच्छमता के आधार पर इन्हें इससे पूर्व ही संसत के दोनुस सदनों में पालित संकल्प यून राष्टपत के हस्ताप्छर से इन्हें हटाया भी जा सकता है ये तब इनको हटाने की जो प्रक्रिया है वो जटिल है और उसका अंपालन करके ही इन्हें इनके पत्से हटाया जा सकता है सबसे पहले तो इन्हें हटाने के लिए कोई भी संकल्प संसत के दोनुस सदनों में लाया जा सकता है और तब तक उसे प्रस्तुत नहीं किया जा सकता जब तक कि यदि लोग सभा में प्रस्तुत किया जा रहा है तो वहाँ पर सो सदस्य और राज सभा में प्रस्तुत किया जा रहा है तो कम से कम पचास सदस्यों के जो है उस पर हस्ताच्य होने चाहिए तब ही उसे सदर में प्रस्तुत किया जाएगा। सदर में प्रस्तुत करने के बाद उस पर लोग सभा अध्यचे उसे सुविकार भी कर सकते हैं और असुविकार भी कर सकते हैं। इसी तरीकी से जब राजय सभा में प्रसुत किया जाएगा तो वहां पर सभापत के द्वारा उसे सुरिकार या सुरिकार किया जा सकता है. यह इसी हø corona कर लिया जाता है तो स्वाप्त हो जाता है तो उसी तीन सदस्थों की जाँड़ा जाएगा और जाँड़ा समीट में तीन सदस्थि होंगे इसमें से एक सुप्रिम कोड का न्याद इस एक हाई कोट के और एक ऐसे देखती जो न्याई विद्ध होते हैं जिने कि और कानून का जानकार माना जाता है यह इसकी चांच करते हैं और चांच करने के बाद अपने रिपोर्ट सदर में प्रस्तुत करते हैं सदर में प्रस्तुत करने बाद यह दोन सदरों से इस जहने कि दो तहाई वह म से इसे पास होना आवस्क है और पास होने के बाद इसे जो है राश्रिपत पशल रखागी तो न Ohh वोस्त täll Do I भारत ये समिधानियों राजव्यवस्था में किसी विन्याइथी उसको हटाने के संदर्वे में इससे भी संबंदित जवाल परिच्छा में पूछे जाते रहे हैं और कब किन लोगों के खिलाफ अलाया गया है ये चैप्टर समाप्त होनी के बाद हम लोग उस पर भी डिसकस करेंगे ताकि तथ्यात्मक कोईशन और उसके एंसर के बारे में आप लोगों को एक स्वस्थ जानकारी हो सके एक स्वस्थ आउधाना का विकास हो सके लेकिन अभी हम टापिक को प्रारभ किये हैं और टापिक प्रारभ से लेकर मध्या और अउत्ध तक एक अउधाराओ, को कुश्म कबर करने का यहां पर प्रयास कर pięas enfin और उसकी प्रकृ मदॉग को अउगजत कराने का प्रइस। कि इस प्रकार से घठान उसके निंवती कारकारा प्रकी ह इत्यात को हम लोगों ने देखा, एक और सवाल यहां पर बनता है योगता, वो भारत का नागरिक हो, सबसे पहली बात पी होना चाहिए, और उसे किसी हाई पोर्ट में कम से कम पांच बरस तक न्याधीस का अंभव होना चाहिए, और अगर वो न्याधीस नहीं रहा है, तो उ पूच नहीं अलय या और अन्य नहीं आ रहे हों में मिलाकर कम से कम जो है उसे दस वर्ष के वकालत का अंभव होना चाहिए, इन दोनों में से कोई एक सर्थ पूरा होना चाहिए, एक और सर्थ है, या वह राष्ट पति के मत में कोई भीशे श़च्य रेक्थी हो, राश्टपति के मत में कोई ऐसा वेक्षी हो जिसे विध्य और कानून का ग्यादा माना जाता हो जो कि इस पद के लिए योग है और यह राश्टपति के मत में होना चाहिए तो यह अगर ऐसा है तो उसे जज़ और वकालत के सर्थ से भी छूट मिल सकती है और इस प्रकार की जो ब्यवस्था और प्रावधान है वो उचितम न्यायाले में किसी भी न्याइधीस के न्युक्ति में एक द्यापक आधार प्रदान करता है तो इस तरीके से हम लोगों ने आठकिन 124 के अंतरगत उचितम न्यायाले का प्रावधान उसके गठन उसमें सदस्यों की संख्या कैसे उसको घटाया बढ़ाया जा सकता है उनका कारेकाल उनको हडाने की प्रदिया और योगता इत्यादी पर हम लोगों ने चर्चा किया कि यहां पर एक और बात ध्यान में रखना आवस्यक है कि जब भी पद्रिक्त होता है या उच्चितम नियाले में न्याधिसों की संख्या मामले की सुनवाई के संदर्व में कम हो जाती है तो वहां पर एक बैकलिपिक ब्यवस्था बनाए गई है जिससे कि उचितन नियाले के कारिव बादित ना हो सके तो हम लोग उस पर चर्चा करेंगे आठकी 126 की रहं तरगत कारेकारी मुख्यने अधिस की ब्यवस्था की गई है कारेकारी मुख्यने अधिस की ब्यवस्था की गई है और कारेकारी मुख्यने अधिस की नियुक्ति राष्टपत की द्वारा की जाएगी चुकि मुख्यने अधिस ही नहीं है तो प्रामर्स मुख्य नियाधिस से लेने का कोई ओचित नहीं है अर्थात राष्टपत के द्वारा ऐसी इस्तिती में जब की उच्चितम नियाले के नियाधिस सेवा निव्रित हो गए हो या अनुपस्थित हो या कारी करने में असमात हो ये तीन कंडिजन है तो उस इस्ति में नियाम मुख्य नयधिस के दाहित्तो का निर्भात करने के लिए राष्टपत के ध्वारा कारी-कारी मुख्य नियुक्ती के जाती है м अजम हाथी सदस्यित अस्था coalition कि संख्या कम हो जाती हो और कौर्म पूरा करने के लिए नुख्यार्ण होती है तो वहां पर मुख्य न्याधिस, यानि कि उच्चितम न्याले की मुख्य न्याधिस के द्वारा राष्ट्रपती और जिस भी न्यायाले से जिस भी न्यायाले या चाहिए हाई उच्चितम न्याले हो, हाला कि उच्चितम न्याले तो पहले से ही कमी है, तो वहां से लिया न चाहें जिस भी राजी का उच्छ नयाले हो, वहां के मुख्य नयाधिस से प्रामर्स के बार यहां पर उसे तदर्थ नयाधिस के रूप में नियूट किया जा सकता है। सकती प्रामर्स करने के बाद तदर्तिनियाध PPt कर सकते हैं इसी तरीके से 128 रिद्रबी यह प्रावधान चेह है कि सेवा निब्रिति scheint सेवा निब्रित और के वायध की अगर कोई भी न्याइधिस जो की उच्चितम न्याले या उच्चितम न्याले से सेवा निव्रित हो गया है तो वहाँ पर मुखी न्याइधिस के बारा राश्टपति और उस न्याइधिस से चाहे वो उच्चितम न्याले का हो चाहे उच्चितम न्याले का हो से प्रामश लेने के के बाद उससे श्यवा-निवृत के रूप में न्यूथ सब्सेवा निवृत में उध्याद स्सक्राइक, मियाध्य करें यह कंग है कारे की अधिक्ता इत्यादी को ध्याद में रखते विद्यान होते है लेकिन उख्यटम न्याले और शेवा निबृत न्याई धिशू की मियूक्ति की जाती है जिससे गडी के काई को शंपाधित और मिस्ता किया जाना संभव हो शके तो यह बादे रही उचीतम न्याले के संदर्व उचितम न्याले के गठन के संदर्व में हम लोगों ने ये सारी प्रक्रिया और व्यवस्था देखा अब हम सुतमतर्पा पर थूरा सचाचा करते हैं कि खुकिंए उचितम प्राफर का सरुष्म्याले इसे उचिन्यायले अदिनस्व्यायले अन इतिकरण यू नियाइधिकरणों के प्रिद अपील को सुनेने का अधिकार है ऐसे इस्तिति में कुछ ऐसी व्यवस्थाएं और प्रावधान होना चाहिए, ऐसी सहुलिती होनी चाहिए, जिसके आधार पर ये नियाले स्वतन तरोड निस्पक छूप से काम कर शके, तो यहां पर ये ध्यान में रखना होगा कारपालिका से पिर्थक करण, कारपालिका से इसे पिर्थक करण किया गया है, और ये कारपालिका यानि कि जिसे वेवहार में हम सरकार काईते हैं, मंद्र परिषत काईते हैं, परधान मंत्रियों का समू काईते हैं, उससे प्रभावित हुए बगर बिभिन प्रकार के मुद्दों पर नेड़े ले सके, और निस्पच रूप से अपना निड़े सुना सके तो इसलिए कारिपालिका से इसे प्रिथक किया गया है और निद्रिदेस्त तत्तों में भी राज्ये से ये अपेच्छा की गई है वो की अपने सावर्त और संसाधुनों के दाइरे में इस तरीके के व्यवस्था और प्रावधान करेगा जिससे न्यायाले स्वतंतरोर निस्पा चुलूप से कार कर सके और कारिपालिका से उसे प्रिथक किया जा सके न्यूक्ति की प्रक्रिया अगर देखा जाए तो न्यूक्ति जो है इनकी राष्ट्रपती के द्वारा किया जाता है और कुछ न्यायधीसों की न्यूक्ति में तो इस तरीके से यहां पर सरकार का प्रत्य चुरूब से हस्तक छेप रोगने का प्रयास किया गया है और इनकी नियुक्ति को राष्टपती जैसे कुछ अस्तक की संभैधानिक पताधिकारी के मात्यम से किया जाता है जो भारत का प्रत्म नागरिक होता है और देश में राष्ट की एकता और खनता का प्रत्य खोरता है तीसरा बेतन इन्हें जो बेतन दिया जाता है वो इनके पद्ध और इनकी गरिमा को ध्यान में रख करके दिया जाता है समय समय पर संसत के द्वारा इसमें बढ़ोत्री की जाती है इसे कम नहीं किया जाता है इनकी प्रेज़ियों को कम नहीं किया जा सकता है, भले बढ़ाया जाता है, तो संसत के द्वारा निर्धारित किया जाता है, और इनका जो बेतन होता है, वो भारत की संचित निधी पर भारत होने का अर्थ ये है, कि उससे संबंदित जो बजट है, वो माक के हुप में रखा तो यहां पर बेतन के आधार पर भी इनको सुरक्षा प्रदान की गई है ताकि इन इस पक्ष रूप से और बिना किसी दबाव के कारे कर सके इसलिए बेतन की भी जो है यहां पर इनके प्रियाप्त विवस्था की गई है कारेकाल की अगर देखा जाए तो इनका कारेकाल भी परियाप्त रखा गया है पूंकालिक रूप में जो काम करते हैं और 65 वर्ज की आयू तक इन्हें काम करने की सुरक्षा प्रदान की गई है और इनको हटाने की प्रिक्रिया आत्ति जटिल है यानि कि साथ हारन लोप से इन पर आरों लड़ा कर इनको नह करता है जाना संभूर नहीं हूँ पाया है तो कारकाल की भी यहां पर इस प्रक्षा की गई है यह अगर आवमानना की बात किया जाए तो उचितब न्याले की द्वारा जो निड़े दिया जाता है उससे संबंदित पच्छकारों को इसे इलागू करना कंपलस्री होता है और इसका कंपलाइनस एक निश्व समय के अंतरगत नहीं होता है तो अब कॉर्ट का कंटेम्ट माना जाता है अईसी इस्तिती में इनके द्वारा दण्ड भी दिया जा सकता है इसलिए आवमाना के संदर्व में भी इनकी इस्तिती जो है 33-37 साली बनाई गई है और निस्पच्छ और सांथी पूबक जो है निस्पच्छ रूप से निड़त देने के लिए एक आधार पहला करने का प्लियास किया गया है अगली जो व्यवस्था है आच्रा नियाधीसू के आच्र पर उपत्या ओप से भी मुक्त किया गया है अथार ये किसी भी बिशेव पर निस्पच्छ रूप से सोच सकते हैं समय ले सकते हैं और नेड़े जो है सुना सकते हैं इस आधार पर इन ही जो है आच्रा पर भी जो है चर्चा और प्रश्न करने के अधिकार से मुक्त किया ग या न्याय धिकरण में वकालत पर रोख लगाई गई है ऐसा इसलिए किया गया है ताकि इनका बरतमान का नेड़े भविस में किसी विपद को प्राफ्त करने के संदर्व में प्रभावित ना हो सके इस बात को भायां में रखने उनका रखते हुए इसलिए की साथ pro भुश्च करें कि इसमें सडवान खूंक पर नहीं होता है और नियम तथा संचालन नियम इंब नियमियों प्रक्रिया नियमियों प्रक्लिया को भी बनाए रखने का इने अधिकार प्रधान किया गया है तो इस तरीके से अगर उच्छितम नयायले के सुतंदर्था को बनाए रखने के संदर्वे में बब्बतात किया जाए तो एक परियाथ ब्यवस्था है भारती समिधानी और राज ब्यवस्था के द्वारा की गई है जिससे कि उच्छितम नयायले के नयाधिस इस तरीके से किसी मामले की शुमाई कर सकते हैं और लिड़े दे सकते हैं जो अपने इस सुरूप में अत्यंत ही पारदर्सी और निस्पक्ष हो तो इस तरीके से आप लोगों ने देखा कि आज के टापिक में हम लोगों ने उच्छितम नयाले को प्रारंव किया और उसके आउसकता और ताकालिक प्रिष्ट भूमी पर चर्चा करने के साथ-साथ उसके गठन के बारे में और इसी तरीके से नयाले को सोतंतर बनाए रखने के संदर्व में ब्यापक प्रावधानों का हम लोगों ने अध्यन किया एक और बेवस्थाय सरकार के द्वारा पहल की गए थी जिसे 99 वार समिधा ससुधन अधिनिये के मादिन से राष्टी नयाइक नियुक्ति आयोग को अस्थापित किया गया था लेकिन इस नयाइक नियुक्ति आयोग को सुप्रिम कोट यानि की उच्चितम नयाले के द्वारा आसमवैधानी करार दिया गया इसलिए बरतमान समय में नयाइधिस की नियुक्ति की जो प्रक्रिया है वो पूर्वबत जो है कॉलेजियम सिस्टम पर ही आधारित है और इसके द्वारा उच्चितम नयाले के नियुक्ति राष्टबत के द्वारा उच्चितम नयाले के मुख्य नयाइधिस के प्रामर्स जो की चार नयाइधिसों के समय की कॉलेजियम पर आधारित है के द्वारा किया जाता रहा है तो आज के टापिक में बस इतना ही पुना अगले लेक्चर में हम इसके अगले भाग को लेकर के मिलेंगे तब तक आप अपने तैयारी को अन्य भी स्यों अन्य टापिक के साथ साथ जो है बढ़ाते रहिए मेहन से पर लच्छ को पाने का प्रयास दीजिए और पुना हम अगले लेक्चर में एक नए टापिक के इसके अगले भाग को साथ मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार